हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to I wanna cook. Mango अभी सीज़न में चल रहा है तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही easy mango pudding की रेसिपी और ये pudding हम बिना किसी जेलेटिन या अगर अगर के बनाएंगे। तो चलिए इसकी रेसिपी को जल्दी से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मिक्सर जार लिया और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आम। तो यहाँ पर मैंने दो आम चॉप करके लिए हैं, तो इसे हम जार में डाल देंगे। साथ ही मैं यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधी कप चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हैं। एक कप दूध। यहाँ पर मेरा मिक्सर का जार थोड़ा छोटा हो गया तो ये सारी चीज़ों को मैं एक बड़े से जार में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। यहाँ पर मैं थोड़ा सा दूध और ऐड कर रही हूँ, लगभग वन फोर्थ कप। यहाँ पर मैं एक जनरस पिंच नमक भी ऐड कर रही हूँ। नमक किसी भी डेजर्ट में ऐड करने से उसके टेस्ट को और इन्हेंस करता है। और अभी इन सभी चीज़ों को हमें एकदम अच्छी तरह से स्मूथली ब्लेंड कर लेना है। तो अभी मैं इसे अच्छी तरह से पीस लूँगी। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से सभी चीज़ों को ब्लेंड कर लिया है और आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और पैन में मैं सारे जो हमने मिक्सचर को अभी पीसा है वो हम डाल देंगे। और इसे हम अभी तब तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे जब तक कि इसमें एक बॉयल जैसा नहीं आने लगे। जब तक mango का मिक्सचर बॉयल होता है तब तक हम यहाँ पर एक स्लरी बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप कस्टर्ड पाउडर लिया है और साथ ही इसमें एक चौथाई कप दूध डाला है। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें कोई lumps ना हो। वैसे यहाँ पर मैंने vanilla flavoured custard powder use किया है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप mango फ्लेवर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। वापस आते हैं इस mango pudding के मिक्सचर की तरफ, तो आप देखेंगे कि इसमें इस तरह से बॉयल आने लगा है। जब ऐसा बॉयल आने लगे तो हम फ्लेम को अभी ऑफ़ कर देंगे और फ्लेम को ऑफ़ करके जो हमने कस्टर्ड का मिक्सचर बनाया वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो आप इसे फ्लेम ऑफ करके ही ऐड कीजिए ताकि इसमें कोई lumps ना रहे और इसे कंटिन्यूसली आप मिक्स करते जाइए। जब सारा कस्टर्ड इस mango में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो हम फ्लेम को फिर से ऑन करेंगे और उसके बाद हमें इस mango pudding को लो फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए पकाना है ताकि ये थिक हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसे लगभग 10 मिनट के लिए पकाया है और ये आप देख सकते हैं mango pudding का मिक्सचर पहले से काफ़ी थिक हो चुका है और अब ये पैन के साइड्स को भी छोड़ रहा है। तो ये अब मिक्सचर बिल्कुल रेडी हो चुका है और अभी हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ़। फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा lemon juice. तो यहाँ पर लगभग मैं इसमें एक बड़े चम्मच के लगभग ऐड कर रही हूँ नींबू का रस और ये आपको फ्लेम ऑफ करने के बाद ही ऐड करना है। lemon juice को अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए इस pudding के मिक्सचर में।
यहाँ पर मैंने दो बोल लिया है जिससे कि मैंने रिफाइंड ऑयल से ग्रीस कर लिया था और इसके अंदर हम ये mango pudding का मिक्सचर डाल देंगे। आप pudding को सेट करने के लिए स्टील के बोल का भी यूज़ कर सकते हैं या किसी भी तरह के मोल्ड का भी यूज़ कर सकते हैं। बस आप उसे किसी भी न्यूट्रल ऑयल से ग्रीस कर लीजिए। pudding को फिल करने के बाद हम हल्का सा बोल को टैप कर देंगे कुछ इस तरीके से ताकि इसके अंदर कोई एयर बबल ना रहे। और उसके बाद हमें इस pudding को पहले रूम टेम्परेचर पे ठंडा करना है। उसके बाद हम इसे फ्रिज में डालेंगे सेट करने के लिए कम से कम पाँच से छः घंटे, या आप इसे ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर ये mango pudding बिल्कुल सेट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और अभी हम इसे डीमोल्ड करेंगे। उसके लिए यहाँ पर मैं इस बोल को अपने दोनों हाथों के बीच इस तरह से रब करूँगी। आप चाहें तो इसे डीमोल्ड करने के लिए इसके साइड से एक नाइफ़ को भी रोटेट कर सकते हैं, या अगर आप चाहें तो इसे किसी एक गुनगुने पानी के बोल में भी हल्का डिप कर सकते हैं ताकि ये डीमोल्ड हो जाए। तो अभी हम इसे एक प्लेट पे फ्लिप कर देंगे।
तो pudding को मैंने प्लेट पे निकाल लिया है और इसे मैंने गार्निश किया है मिंट लीफ और एक mango के पीस के साथ। तो ये mango pudding रेडी हो चुकी है। रेसिपी पसंद आई हो तो do like, share and subscribe. See you in next video. Till then bye bye.